इस साइंस फिक्शन और एडवेंचरस कहानी की शुरुआत होती है स्पेन में एक जगह को दिखाते हुए, जहां एगुलर नाम के एक आदमी को असैसिन बनाने के लिए शपथ ली जा रही थी। एगुलर जिस राजा के लिए काम करता था वो उसे बता रहा होता है कि तुम्हें किसी भी हालत में हमारे खानदान की रक्षा करनी होगी। दरअसल राजा के पास एक ऐसा आर्टिफैक्ट मौजूद था जिसे कि टेम्पलर नाम के एक बदमाश लोगों का ग्रुप हासिल करना चाहता था, और अगर ये आर्टिफैक्ट टेम्पलर के लोगों के हाथों में लग गया तब पूरी दुनिया को खत्म होने से कोई बचा ही नहीं पाएगा। एगुलर कहता है कि भले ही मेरी जान चली जाए लेकिन ये आर्टिफैक्ट उनके हाथ में लगने नहीं दूंगा। एगुलर को शपथ के लिए उसकी एक उंगली काट दी जाती है और उसे असैसिन की तलवार दी जाती है, जिससे कि वो ऑफिशियली राजा के साम्राज्य का असैसिन बन गया था। अब हमें यहाँ मैक्सिको के अंदर कई सालों बाद का सीन दिखाया जा रहा होता है, जहाँ पर हम कैल नाम के एक बच्चे को साइकिल पर स्टंट करता हुआ देख रहे थे। कैल इन सारी चीजों में बहुत ही ज्यादा माहिर था। पूरा दिन खेलने कूदने के बाद जब काल अपने घर पर लौटा तब उसने देखा कि उसकी मदर को किसी ने मार दिया है, और ये और किसी ने नहीं बल्कि कैल के फादर ने किया था। उन्होंने तो किसी अनजान रीजन से अपनी वाइफ को मार दिया होता है, और अब वो अपने बेटे कैल की तरफ बढ़ते हुए कह रहे थे कि तुम यहाँ से भाग जाओ क्योंकि टेम्पलर के लोग लगातार तुम्हें ढूंढ रहे हैं। हालांकि कैल को ये सारी बातें बिल्कुल भी समझ में नहीं आती, पर वो फिलहाल अपने फादर से डरकर वहां से भागने लग जाता है। चौंकाने वाली बात ये थी कि वहां बाहर की तरफ टेम्पलर के कई सारे लोग कैल का पीछा करने लगे थे, पर कैल यहाँ अपनी बाइसिकल उठाता है और काफी तेजी से अपनी जान बचाते हुए दूर भागने लगता है। उस समय कैल की जान बच गई थी। अब हमें यहाँ पूरे 20 साल बाद का सीन दिखाया जा रहा था। कैल ने हाल ही में एक आदमी का कत्ल कर दिया था जिसके लिए उसे जेल हुई थी और वो पिछले दो सालों से सजा ही काट रहा था। लेकिन यहाँ सरकार ने डिसाइड किया था कि कैल ने जो जुर्म किया है उसके लिए उसे मौत की सजा दे दी जाए। कैल को आसान मौत देने के लिए उसके बॉडी में पॉइजन डाल दिया जाएगा जिससे कि वो तुरंत ही खत्म हो जाए। यहाँ पर वो दिन भी आ चुका था जब कैल की जान ले ली जाएगी। उससे पहले कैल के जेल के अंदर एक फादर आता है जो कैल को ईश्वर पर भरोसा रखने के लिए कह रहा था, लेकिन कैल तो पहले से ही इन सारी चीजों में बिल्कुल भी विश्वास नहीं रखता था, इसीलिए वो गुस्से में आकर फादर को यहाँ से चले जाने के लिए कहता है। अब कैल को एक लेबोरेटरी में लेके आकर उसके बॉडी में वो सारे पॉइजनस लिक्विड डाले जा रहे थे जिससे कि कैल की जान चली जाएगी। लेकिन ताज्जुब की बात ये होती है कि पॉइजन उसके बॉडी में इंटर होने के बावजूद भी कैल सिर्फ बेहोश होता है। कई घंटे बीत जाने के बाद जब कैल ने अपनी आंखें खोली तब वो अपने सामने सोफिया नाम की एक लड़की को देखता है। कैल तो बिल्कुल भी नहीं समझ पा रहा था कि आखिर वो किस जगह पर आ चुका है। सोफिया कैल को समझाती है कि तुम बाकी दुनिया के लिए तो मर चुके हो, लेकिन यहाँ पर तुम हमारे एक्सपेरिमेंट में शामिल होकर अपनी जिंदगी गुजार सकते हो। हालांकि कैल इन सारी बातों पर विश्वास नहीं करता, इसीलिए वो बहुत ही ज्यादा घबरा कर यहाँ से भागने लग जाता है। कैल ने देखा कि उस जगह पर और भी बहुत सारे लोग मौजूद थे, लेकिन जब वो खिड़की के सामने आया तब उसके होश उड़ गए थे, क्योंकि जिस फैसिलिटी के अंदर कैल मौजूद था वो कई हजार किलोमीटर दूर दूर तक फैला होता है और कैल को देखने से पता भी नहीं चल रहा था कि वो किस जगह पर मौजूद है। यानी कि चाहे कुछ भी हो जाए कैल यहाँ से भाग नहीं सकता।
तभी मूसा नाम का एक आदमी कैल के पास आकर कह रहा था कि शुरुआत में तुम्हें प्रॉब्लम होगी, लेकिन धीरे धीरे तुम यहाँ पर रहना सीख जाओगे। अब कैल को सोफिया और बाकी लोगों के सामने पेश किया जाता है। कैल ने पूछा कि आखिर वो कहाँ है और ये फैसिलिटी किसके लिए है। तब जाकर सोफिया जवाब देती है कि ये पूरी फैसिलिटी मानव जाति की इम्प्रूवमेंट के लिए बनाई गई है। लेकिन रियलिटी तो ये होती है कि सोफिया और ये पूरी फैसिलिटी के लोग टेम्पलर के लिए काम करते थे, जो सब बचपन में कैल के पीछे पड़े थे। हालांकि कैल को इन सारी चीजों के बारे में बिल्कुल भी नहीं पता होता। इसी मौके का फायदा उठाकर सोफिया अपने लोगों की मदद से कैल के नर्वस सिस्टम में एमएल नाम की बनाई गई एक एडवांस टेक्नोलॉजी को इंसर्ट कर देती है, जिससे कि वो कैल के माइंड से कुछ इन्फॉर्मेशन निकलवा सके। दरअसल बात ये थी कि कई साल पहले एगुलर नाम की उस असैसिन ने राजा द्वारा दिए गए आर्टिफैक्ट को कहीं छुपा दिया था और कैल यहाँ पर और कोई नहीं बल्कि एगुलर की फैमिली का आखिरी वंशज था। इसीलिए अब सोफिया और उसकी ऑर्गेनाइजेशन वाले चाहते थे कि वो कैल की पुरानी यादों को इकट्ठा करके एगुलर के डीएनए और यादों से जोड़ दें, जिससे कि उन्हें पता चल सके कि एगुलर ने आर्टिफैक्ट कहां पर छुपाया था। और अब सोफिया अपने प्रोग्राम को ऑन कर देती है, जिसमें कि वो कैल को बहुत सारे विजन्स दिखा रही थी। कैल के डीएनए में मौजूद अब एगुलर की सारी प्रॉपर्टीज सामने आने लगी थी, जिससे कि कैल वो सारी यादें देख पा रहा था जो एगुलर ने देखी थी। यहाँ पास्ट में एगुलर अपनी पूरी टीम के साथ एक जगह पर इकट्ठा हुआ होता है, क्योंकि टेम्पलर के लोगों ने राजा के बेटे अहमद को किडनैप कर लिया था, क्योंकि उन्हें किसी भी हालत में आर्टिफैक्ट तो चाहिए था, इसीलिए वो राजा के बेटे को पकड़कर उन्हें ब्लैकमेल कर सकते थे। लेकिन जब तक वो राजा के बेटे को किडनैप करके लेके जाते, तभी उस जगह पर एगुलर अपने सारे टीममेट्स के साथ आ चुका था, जो कि लगातार टेम्पलर के लोगों पर हमला करते ही जा रहा होता है। एगुलर के पास बहुत सारी फाइटिंग टेक्निक्स थी, जिसकी मदद से उसने सबसे पहले टेम्पलर के लोगों के जनरल को खत्म किया। वहां पर तो घमासान युद्ध चालू हो गया था, पर ताज्जुब की बात थी कि यहाँ पास्ट में एगुलर जो जो चीजें कर रहा था वही सारी चीजें प्रेजेंट टाइम में कैल भी कर रहा होता है, क्योंकि दोनों आपस में जेनेटिकली कनेक्टेड थे। और वहाँ सोफिया कैल के सारे मूवमेंट और यादों को स्टोर करते जा रही थी, जिससे कि आखिरकार उसे पता चल जाए कि आर्टिफैक्ट कहाँ पर छुपाया गया है। टेम्पलर के कई सारे लोगों ने राजा के बेटे को अपने साथ रख लिया था और वो उसे लेकर भागते रहते हैं। एगुलर तो लगातार उनका पीछा करने लगा होता है राजा के बेटे को बचाने के लिए, क्योंकि वो उसकी जिम्मेदारी थी। और अब देखते ही देखते एगुलर ने वहां पहुंचकर टेम्पलर के लोगों को मारना भी स्टार्ट कर दिया होता है। एगुलर ने तो अपने दुश्मनों की गाड़ियों को तोड़ फोड़ दिया था, जिससे कि वो किसी भी हालत में राजा के बेटे को बचा सके। राजा का बेटा जिस गाड़ी के अंदर बैठा हुआ था वो तो खाई के अंदर गिरने वाली थी, लेकिन एगुलर ने जल्द से जल्द एक रस्सी दूसरी जगह पर फेंक कर राजा के बेटे को सुरक्षित पकड़ लिया और उसे बचा लिया।
लेकिन अब टेम्पलर के बहुत सारे लोगों ने एगुलर और राजा के बेटे को घेर लिया होता है। लेकिन अब इस सीन के बाद यहाँ प्रेजेंट में कैल बेहोश हो चुका था। कैल को कुछ नहीं समझ रहा होता कि उसके साथ क्या हो रहा है। होश में आने के बाद तो कैल सोफिया पर ही गुस्सा करने लगा था कि वो उसके ऊपर किस टाइप का एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। कैल सोफिया से कह रहा था कि जब से तुमने मुझे उस मशीन से कनेक्ट किया है, मुझे चारों तरफ सिर्फ एगुलर के विजन्स आ रहे हैं। आखिर तुम लोग मेरे साथ कौन सा एक्सपेरिमेंट कर रहे हो? तब जाकर सोफिया कैल को सारी चीजें बताने के लिए राजी हो जाती है। सोफिया कैल को उसकी रिसर्च लेबोरेटरी के अंदर लेकर आ गई थी। कैल ने तो वहां पर देखा कि सोफिया ने उसके बारे में सारी रिसर्च कर रखी है, कैल के सारे डीएनए रिपोर्ट से लेकर उसकी छोटी सी छोटी चीजें। सोफिया कैल से कह रही थी कि हम कई सालों से रिसर्च कर रहे थे, लेकिन तब जाकर हमें तुम्हारे बारे में पता चला जो एगुलर के वंशज का खून था। एगुलर एक साम्राज्य का काफी बहादुर योद्धा था जिसका काम होता है अपनी राजा और उसकी धरोहर को संभाल कर रखना। इसीलिए अब कैल को इस फैसिलिटी में लेके आया गया था जिससे कि वो सब आर्टिफैक्ट के बारे में पता लगा सके। हालांकि जब कैल ने सोफिया से आर्टिफैक्ट के बारे में पूछा तब वो बात ही टाल देती है। सोफिया बता रही थी कि इस फैसिलिटी के अंदर तुम्हारे ही जैसे कई सारे लोग मौजूद थे जिनका डीएनए कई सारे योद्धाओं से मैच करता था, लेकिन अभी भी हमारी रिसर्च चल रही है कि इन योद्धाओं की प्रॉपर्टीज को बाहर कैसे लेकर आया जाए। अब यहाँ सोफिया कैल को कुछ ज्यादा कंफ्यूज नहीं करना चाहती थी, इसीलिए वो उसे बाद में बताने के लिए कहती है। फिलहाल कैल को बाकी लोगों के साथ कैंटीन में भेज दिया जाता है कुछ नाश्ता करने के लिए। कैल की तो अब कैंटीन के अंदर मूसा और बाकी लोगों से मुलाकात हो रही थी। तभी उनमें से एक असैसिन कैल के पास आकर कहने लगता है कि ये सारे लोग तुम्हारे जरिए एक बहुत ही पावरफुल आर्टिफैक्ट को पाना चाहते हैं और अगर ये उन सभी को मिल गया तब काफी बुरी चीजें हो सकती थी। कैल को ये तो पता चल चुका था कि ये लोग आर्टिफैक्ट के पीछे पड़े हुए हैं, लेकिन उसे आर्टिफैक्ट का असली यूज नहीं पता होता। इसीलिए कैल ने डिसाइड किया कि वो चाहे कुछ भी हो जाए आर्टिफैक्ट को टेम्पलर के लोगों के हाथ में नहीं पड़ने देगा। अब यहाँ सोफिया के फादर जिनका नाम एलन होता है वो इस पूरे फैसिलिटी के डायरेक्टर थे। एलन ने अपनी बेटी सोफिया को कह दिया था कि हमें किसी भी हालत में आर्टिफैक्ट चाहिए, इसीलिए कैल को वापस मशीन के अंदर भेजने की तैयारी करो। हालांकि सोफिया अपने फादर को बता रही थी कि कैल की हालत अभी उतनी ज्यादा ठीक नहीं है और इस सिचुएशन में कैल को मशीन से कनेक्ट करना खतरे से खाली नहीं होगा। लेकिन एलन तो अपनी बात पर टिका रहता है और कहता है कि एक्सपेरिमेंट चालू करो। वहीं दूसरी तरफ हमें दिखाया गया कि कैल को एगुलर के विजन्स आ रहे हैं, जिसके अंदर कैल और एगुलर लगातार एक दूसरे से फाइट कर रहे थे। देखने पर ऐसा लग रहा होता है कि एगुलर कैल को अपनी फाइटिंग टेक्निक सिखाना चाहता है। कैल तो कुछ समझ ही नहीं पा रहा था, उसे सिर्फ अपनी प्रोटेक्शन करनी थी, इसीलिए वो सामने आने वाले गार्ड्स को एगुलर समझ के मारने लगता है। हालांकि कैल ने एगुलर की फाइटिंग टेक्निक यूज करके सारी सिक्योरिटी गार्ड को एक ही बार में संभाल लिया था, लेकिन वो सारे गार्ड्स कैल को अंत में जाकर कंट्रोल कर ही लेते हैं।
और अब कैल को जबरदस्ती मशीन के अंदर लेकर आकर कनेक्ट कर दिया जाता था एगुलर की विजन्स में। कैल देखने लगा था पास्ट के वो सारे विजन्स जहां पर एगुलर और उसके साथियों को टेम्पलर के सभी लोगों ने पकड़ लिया था, जो उन्हें पेश करते रहते हैं अपने साम्राज्य के लोगों के सामने। टेम्पलर्स के साम्राज्य का एक फादर आकर कहता है कि अब हमें आर्टिफैक्ट लेने से कोई भी नहीं रोक सकता। और अब डिसीजन लिया गया कि अगर एगुलर ने आर्टिफैक्ट के बारे में कुछ भी नहीं बताया तब उसे और उसके साथियों को फांसी की सजा दी जाएगी। इसीलिए अब टेम्पलर के कुछ सिपाही एगुलर और उसके साथियों को मारने के लिए आ जाते हैं। उन लोगों ने तो एगुलर की एक साथी को खत्म भी कर दिया था। तभी अचानक एगुलर को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो अपने आप को छुड़ाकर उन सभी को मारने लगता है। एगुलर ने तो अपने टीममेट मारिया को भी वहां से छुड़ा दिया था। यहाँ पर एगुलर जो सारी चीजें कर रहा था, वहीं दूसरी तरफ प्रेजेंट टाइम में कैल भी वही सारी चीजें रिपीट करता जाता है, जिससे कि सोफिया और उसके फादर की कंपनी वाले ट्रैक कर सके कि आखिर आर्टिफैक्ट कहां पर मौजूद है। एगुलर तो अपने साथियों के साथ तुरंत वहां से भागने लग जाता है। तभी मारिया बचने के लिए ऊंचाई से नीचे कूद जाती है। उसके पीछे पीछे एगुलर भी चला गया था। लेकिन यहाँ प्रेजेंट टाइम में कैल जब उतनी ऊंचाई से गिरने का एक्सपीरियंस महसूस करता है, तभी वो अचानक से बेहोश होने लगा था। सोफिया और बाकी लोग जल्द से जल्द कैल के पास जाकर उसका ट्रीटमेंट करने लग जाते हैं। दरअसल बार बार कैल के ऊपर एक्सपेरिमेंट करने की वजह से उसकी बॉडी थोड़ी सी नाजुक हो चुकी थी, इसीलिए अब कैल का लगातार ट्रीटमेंट किया जाने लगा था। उसे तो किसी अजीब तरीके के लिक्विड में डुबाया जाता है जो उसकी बॉडी के सारे जख्मों को क्योर कर दे। सोफिया कैल को बता रही थी कि अगर तुम मशीन के अंदर खुद की मर्जी से चले जाओगे तब तुम्हारी बॉडी को उतना ज्यादा इफेक्ट नहीं होगा। पर कैल कहता है कि अभी मैं इन सारी चीजों के लिए तैयार नहीं हूँ। अब थोड़ा सा ठीक होने पर कैल को जब बाहर निकाला गया तब सोफिया उसे एक लॉकेट देती है। ये लॉकेट और किसी का नहीं बल्कि कैल के मदर का था। सोफिया के फादर एलन तुम्हारी मॉम के बहुत ही अच्छे दोस्त थे और ये लॉकेट उन्हें तुम्हारी मॉम की डेड बॉडी से मिला था। सोफिया साथ साथ अपना मकसद बताती है कि हमारी फैसिलिटी किसी में भी झगड़ा नहीं कराना चाहती। दरअसल ये टेम्पलर और असैसिन के बीच की लड़ाई सदियों से चली आ रही है, लेकिन अगर हमें आर्टिफैक्ट मिल जाएगा तब हम इसे अच्छे कामों के लिए यूज करेंगे, जिससे कि सालों से चलता आ रहा ये युद्ध खत्म हो जाए। कैल को भी कहीं ना कहीं लगने लगा था कि शायद से टेम्पलर के लोग गलत नहीं है, इसीलिए अब यहाँ कैल सोफिया के फादर एलन के पास जाकर उसे थैंक यू कहता है। एलन कैल को बता रहे थे कि तुम्हारे अंदर जरूर कुछ खूबियां मौजूद हैं जिन्हें कि हमें बाहर किसी भी हालत में निकालना पड़ेगा आर्टिफैक्ट को फाइंड आउट करने के लिए। अब एलन कैल को एक ऐसे रूम में लेकर आता है जहां बहुत सारे असैसिन मौजूद थे। एलन ने कैल को बताया कि हमने इन सारे असैसिन्स के ऊपर मशीन को यूज किया है, जिसकी वजह से मशीन का ज्यादा इफेक्ट होने के कारण इनकी याददाश्त धीरे धीरे कम होती चली गई। लेकिन ये सारी चीजें तुम्हारे साथ बिल्कुल भी नहीं हो रही हैं। अगर तुम मशीन के अंदर पूरे मन से जाओगे तो वो तुम्हें पूरा कंट्रोल देगी। एलन ने तो कैल को उसके फादर जोसेफ का एक हथियार भी दिया था जिससे कि उन्होंने कैल की मदर का कत्ल किया होता है। वो हथियार देते समय एलन ने कैल को बताया कि तुम्हारे फादर भी इसी रूम में मौजूद है। कैल ये बात सुनकर पूरी तरीके से शॉक हो गया था। उसे समझ ही नहीं रहा होता कि वो क्या करे, क्योंकि उसे शुरुआत से ही अपने फादर पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा था। अब कैल वही हथियार लेकर अपने फादर जोसेफ के पास चला जाता है, जो खड़े होकर लगातार कुछ सोच रहे थे। अपने फादर के आने के पास जोसेफ कैल से कहते हैं कि तुम हमारे एसेसिन के खानदान को धोखा दे रहे हो। अगर तुम्हारी वजह से इन टेम्पलर्स को आर्टिफैक्ट मिल गया तब पूरी दुनिया खतरे में पड़ जाएगी, इसीलिए तुम्हें अपने असासिन की रिस्पॉन्सिबिलिटीज निभानी ही पड़ेगी। लेकिन यहाँ पर कैल बहुत ही ज्यादा गुस्सा होकर अपने फादर को ही पकड़ लेता है और उन्हें उसी तलवार से जान से मारने की धमकी देता है, क्योंकि ऑब्वियसली जोसेफ ने कैल की मदर का कत्ल किया था। लेकिन तब जाकर जोसेफ अपने बेटे को सारा राज बताता है। दरअसल जोसेफ और उसकी वाइफ असैसिन खानदान से बिलोंग करती थी और टेम्पलर के लोग लगातार हमारी तलाश कर रहे थे आर्टिफैक्ट को फाइंड आउट करने के लिए। लेकिन तब तुम्हारी मॉम को ये जरा भी एक्सेप्ट नहीं हो रहा था कि वो इस बेकार एक्सपेरिमेंट मशीन का पार्ट बने, इसीलिए तुम्हारी मॉम ने मुझसे जबरदस्ती कहा कि तुम मुझे मार दो, क्योंकि वो ये सारा टॉर्चर नहीं झेलना चाहती थी। हालांकि जोसेफ ऐसा अपनी वाइफ के साथ बिल्कुल भी नहीं करना चाहता था, लेकिन तुम्हारी मॉम ने जबरदस्ती मेरे हाथ से वो चाकू अपने बॉडी में घुसा लिया, जिससे कि उनकी मृत्यु हो गई। ये सारी बातें सुनने के बाद कैल की आंखें खुल जाती हैं। वो इतने सालों से अपने फादर को ही गिल्टी मान रहा था, पर अब उसे सच्चाई पता चल चुकी होती है। कैल तो अब किसी भी हालत में अपनी मॉम की मौत का बदला लेना चाहता था और अब उसे आइडिया भी होता है कि ये सारे टेम्पलर्स आर्टिफैक्ट के पीछे क्यों पड़े थे। इसीलिए अब कैल डायरेक्टली सोफिया के पास चला गया था उस मशीन को खुद से कनेक्ट करने के लिए। इस बार तो कैल ने खुद से ही मशीन से जुड़ने के लिए कहा था, यानी कि वो अपने आप पर पूरी तरीके से कंट्रोल कर पाएगा। कैल तुरंत ही जुड़ जाता है मशीन से और चला जाता है पास्ट के एगुलर के सारे विजन्स में। एगुलर तो मारिया के साथ टेम्पलर के लोगों से बचते हुए राजा के किंगडम में जाने लगा था, पर अब शायद काफी देर हो चुकी होती है। टेम्पलर के कुछ लोगों और फादर ने तो राजा के बेटे को बंदी बना लिया था, जो राजा को ब्लैकमेल करते रहते हैं कि अगर तुमने आर्टिफैक्ट नहीं दिया तब तुम्हारे बेटे की जान चली जाएगी। यहाँ पर राजा पूरी तरीके से मजबूर थे क्योंकि वो अपने बेटे की जान बचाना चाहते हैं, इसीलिए अब सारी चीजें उनकी अगेंस्ट होने के कारण राजा को वो पावरफुल आर्टिफैक्ट उन सभी टेम्पलर्स को देना ही पड़ता है। टेम्पलर्स के फादर के हाथों में वो आर्टिफैक्ट मौजूद था, जिसके बाद फादर कह रहा होता है कि अब इस पूरी दुनिया पर हम टेम्पलर्स का ही राज होगा। पर शायद ये सारी चीजें इतनी भी जल्दी खत्म नहीं होने वाली। तभी अचानक ऊपर से एगुलर और मारिया कूद जाते हैं, जो लगातार उन सारे टेम्पलर्स के सिपाहियों पर हमला करने लगे थे। एगुलर कैसे भी करके राजा, उसके बेटे और आर्टिफैक्ट को बचाना चाहता था, इसीलिए वह अपनी पूरी कोशिश करता है। वहां प्रेजेंट में कैल भी वही सारी चीजें परफॉर्म कर रहा था, जिसे कि सोफिया की टीम लगातार डिकोड करते जाती है। अब एगुलर।
ने आर्टिफैक्ट हासिल करने के लिए टेम्पलर्स के फादर के गले पर चाकू रख दिया था। एगुलर को लग रहा होता है कि इन सारी चीजों से सभी सैनिक यहाँ से चले जाएंगे, लेकिन वहीं दूसरी तरफ टेम्पलर के सेनापति ने मारिया के गले पर चाकू रख दिया था। एगुलर किसी भी हालत में मारिया को मरने नहीं देना चाहता है, लेकिन मारिया कह रही थी कि तुम मेरी फिक्र मत करो, तुम सिर्फ आर्टिफैक्ट को बचाने की कोशिश करो और यहाँ से चले जाओ। पर एगुलर का मन नहीं मानता और वो फादर के गले से अपना चाकू हटा देता है। लेकिन टेम्पलर के उस सेनापति ने तो ऐसा करते ही मारिया के गले में चाकू मार दिया था। एगुलर ये देखकर एकदम गुस्सा हो जाता है। उसने सबसे पहले फादर से वो आर्टिफैक्ट लिया और टेम्पलर्स के सेनापति की तरफ बढ़ चला उसे खत्म करने के लिए। एगुलर तो पूरी तरीके से पागल होकर सामने आने वाले सभी सैनिकों को मारता जा रहा था, लेकिन शायद टेम्पलर्स का सेनापति काफी ज्यादा पावरफुल होता है। उसने तो एगुलर को थोड़ी देर के लिए उठाकर पटक ही दिया था, जिससे एगुलर काफी ज्यादा घायल हो जाता है। पर अब वो सेनापति जैसे ही एगुलर को जान से मारने गया, तभी एगुलर ने मारिया की डेड बॉडी के पास पड़ी एक तलवार को उठाकर सेनापति के बॉडी में घुसा दिया, जिससे कि वो सेनापति वहीं पर मारा जाता है। लेकिन जब एगुलर फादर के पास बढ़ा उसे खत्म करने के लिए, तब तक कई सारे सैनिक वहां पर आ चुके थे। इसीलिए अब एगुलर आर्टिफैक्ट को अपने पास रखकर लगातार वहां से भागने लगा था, जिससे कि वो किसी भी हालत में आर्टिफैक्ट को प्रोटेक्ट कर सके टेम्पलर्स के लोगों से। कैल भी वही सारी चीजें कर रहा होता है जो एगुलर ने किया। वहां एगुलर को लग रहा था कि अब आर्टिफैक्ट को किसी सेफ हाथों में सौंपना पड़ेगा, इसीलिए वो कोलंबस के पास आकर आर्टिफैक्ट उसे दे देता है। एगुलर ने कोलंबस को कहा कि हमें किसी भी हालत में आर्टिफैक्ट की प्रोटेक्शन करनी ही पड़ेगी, नहीं तो ये पूरी दुनिया खतरे में पड़ सकती है। कोलंबस भी इस बात के लिए तैयार हो जाते हैं। कोलंबस ने तो वो आर्टिफैक्ट ले लिया था और एगुलर को एक कोड वर्ड में कुछ बात कही, जिसे कि प्रेजेंट टाइम में सोफिया और उसकी पूरी टीम डीकोड करने लग जाती है। कोलंबस ने कहा था कि ये आर्टिफैक्ट मेरे साथ ही रहेगा और मेरे साथ ही जाएगा। एक तरह से ये बात डीकोड करने पर सोफिया और उसकी टीम को पता चला कि आर्टिफैक्ट जरूर कोलंबस के मरने के बाद उसकी कब्र में मौजूद होगा, यानी कि उसे मॉडर्न जमाने में आर्टिफैक्ट की लोकेशन का अब पता चल गया है। ये बात पता चलने पर यहाँ प्रेजेंट टाइम में फैसिलिटी के अंदर सारे असैसिन एकदम से पगला गए थे, क्योंकि उन्हें किसी भी हालत में आर्टिफैक्ट्स की रक्षा करनी थी। और अब टेम्पलर्स को पता चल चुका होता है कि आर्टिफैक्ट की लोकेशन कहाँ है। एलन ने तो यहाँ पर अपने सिपाहियों से कह दिया था कि हमें जल्द से जल्द आर्टिफैक्ट ढूंढने के लिए जाना है, इसलिए तुम यहाँ मौजूद सारे असैसिन्स को खत्म करके पूरी फैसिलिटी डिस्ट्रॉय कर दो। यानी कि एलन ये सारी चीजें काफी ज्यादा पहले से सोच रहा था। सारे असैसिन एकदम से आउट ऑफ कंट्रोल होकर फैसिलिटी में तबाही मचाने लगे थे। अब हमें यहाँ पर कैल के चारों तरफ कुछ असैसिन्स की आत्मा दिखाई देती है, जिनमें से एक कैल की मदर की आत्मा थी।
अब यहाँ सोफिया कैल के साथ रहना चाहती थी, लेकिन उसे सोल्जर्स किसी भी हालत में पकड़ कर लेकर चले जाते हैं, क्योंकि अब ये जगह खतरे से खाली नहीं थी। उन सारे असैसिन्स की आत्मा कैल के पास आते हैं और फिर कहते हैं कि तुम एक अच्छे असैसिन नहीं हो, हम लोगों ने आर्टिफैक्ट को बचाने के लिए अपनी जान की कुर्बानी तक लगा दी और चाहते थे कि आने वाली सारी जनरेशन्स आर्टिफैक्ट को उसी तरीके से प्रोटेक्ट करे, लेकिन अब तुम्हारी वजह से टेम्पलर्स को आर्टिफैक्ट के लोकेशन का पता चल गया है और अगर उनके हाथ में आर्टिफैक्ट लग गया ना तब वो इंसानों के दिमाग से खेल सकते थे, क्योंकि आर्टिफैक्ट के अंदर इस पूरे इन्वायरमेंट को कंट्रोल करने की शक्ति मौजूद थी। जिस तरह से टेम्पलर्स के लोग चाहेंगे उसी तरीके से वो इंसानों को कंट्रोल करेंगे। कैल की मदर उसे समझाती है कि तुम्हें अपने कर्तव्य निभाना ही पड़ेगा। तब जाकर कैल को सारी बातें समझ में आ गई थी। टैग कैल कहता है कि मैं टेम्पलर्स और एलन को उस आर्टिफैक्ट तक पहुंचने नहीं दूंगा, इसीलिए अब कैल निकल पड़ता है उन सारे असैसिन्स को अपने साथ मिलाने के लिए। कैल के पास तो अब मॉस्को और उसके सारे दोस्त भी आ चुके थे जो कह रहे थे कि हमें करना क्या है। कैल तो फैसिलिटी में मौजूद सारे असैसिन्स को अपनी टीम में शामिल करता है और सारे सैनिकों को मारते हुए आगे बढ़ता है। वहीं दूसरी तरफ एलन अपने सारे लोगों के साथ कोलंबस के मकबरे के पास पहुंच गया था। वहां पर तो टेम्पलर्स के कुछ सीनियर मेंबर्स भी मौजूद थे जिन्हें कि आर्टिफैक्ट अच्छे से यूज करना आता था, यानी कि एक तरीके से वो आर्टिफैक्ट आखिरकार टेम्पलर के हाथों लग ही गया, जिसका यूज वो सब बुरे कामों के लिए कर सकते हैं। लेकिन उनका सबसे बड़ा मकसद था कि आर्टिफैक्ट की मदद से सारे असैसिन्स को खत्म करना। एलन अब बहुत ही ज्यादा घमंडी हो गया था क्योंकि उसके पास अब आर्टिफैक्ट है, इसीलिए अब उसने पूरी दुनिया में मौजूद सारे टेम्पलर्स को ये बात बताने के लिए एक पार्टी ऑर्गेनाइज की। इस मीटिंग में एलन सारे टेम्पलर्स को वो आर्टिफैक्ट दिखाएगा जिससे कि ये बात कंफर्म होगी कि एलन इन सारी चीजों का बादशाह है और सभी को उसके हिसाब से ही चलना पड़ेगा। सोफिया को जब इन सारी चीजों के बारे में पता चला तब वो अपने फादर एलन के पास आकर पूछती है कि आपने मुझे धोखा दिया, आपने कहा था कि आर्टिफैक्ट की मदद से हम दुनिया से पूरी हिंसा खत्म कर देंगे, पर तभी एलन कहते हैं कि मैंने तुमसे कुछ झूठ नहीं कहा है, मेरा हिंसा खत्म करना मतलब सारे असैसिन्स को खत्म करना और उनके खत्म होने के बाद मैं सभी इंसानों का आर्टिफैक्ट की मदद से दिमाग कंट्रोल करूंगा और उनकी सोचने की क्षमता को लिमिटेड कर दूंगा जिससे कि हम उन्हें पूरी तरीके से कंट्रोल कर पाएं। जिसके बाद हम टेम्पलर जो भी चाहेंगे वही इस पूरी दुनिया में होगा। एलन अपनी बेटी को ये सारी बातें कहकर चला जाता है। सोफिया को बिलीव नहीं हो रहा था कि उसके फादर ऐसा कर सकते हैं। थोड़ी देर में सोफिया के पास कैल भी आ जाता है जो बता रहा था कि शायद तुम्हारे फादर ने तुम्हें भी धोखा दिया है, इसीलिए अब कैल सोफिया को एक ऑफर देता है कि तुम मेरे साथ मिल जाओ और हम मिलकर तुम्हारे फादर को जान से मार देंगे, क्योंकि एक सोफिया ही थी जिसे कि अपने फादर के सारे मूवमेंट के बारे में पता था। लेकिन सोफिया कैल की इस ऑफर को रिजेक्ट कर देती है। पर कैल सोफिया से कहता है कि अगर तुम मेरे साथ ना भी हो तब भी मैं तुम्हारे फादर और टेम्पलर्स को खत्म करूंगा।
यहाँ पर एलन अपने सारे टेम्पलर्स के लोगों के सामने वो आर्टिफैक्ट दिखा रहा था जिससे कि वो इन सारी चीजों का मालिक बन जाए। और अब अगले मोमेंट में कैल ने भरी सभा के सामने एलन का गला काट दिया था। ये सारी चीजें देखकर तो वहाँ मौजूद टेम्पलर्स अपनी जान बचाकर भागने लगे होते हैं। सोफिया जब तक अपने फादर को बचाने के लिए वहाँ पहुंचती, उसके फादर ने अपना दम तोड़ दिया था। एलन के हाथ में आर्टिफैक्ट की जगह पर एक सेब मौजूद था, जिससे कि सोफिया समझ जाती है कि कैल ने ही आर्टिफैक्ट ले लिया है और उसने ही मेरे फादर का कत्ल किया। एक तरह से सोफिया खुद को ही दोषी ठहरा रही थी कि अगर वो आर्टिफैक्ट नहीं ढूंढती तब ये सारी चीजें होती ही नहीं। सोफिया ये डिसीजन लेती है कि वो आर्टिफैक्ट को फिर से ढूंढेगी और सारे असैसिन्स को खत्म कर देगी। वहीं दूसरी तरफ अब कैल अपने कुछ साथियों के साथ बिल्डिंग के एकदम टॉप पर खड़ा होता है। उसके हाथ में आर्टिफैक्ट मौजूद था जिसे कि कैल अपने मरते दम तक प्रोटेक्ट करेगा। और इसी खतरनाक एंडिंग के साथ हमारी ये कहानी यहीं खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना भूलना मत। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कर देना। मिलते हैं इसी तरीके की मजेदार कहानियों में, तब तक के लिए बाय बाय।